हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। <clears throat> प्यारे बच्चे, आपके स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिख रहा है और जैसा कि आप टॉपिक देख पा रहे हैं SHM and spring, है ना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छे से देखिएगा तो आपको पूरा क्वेश्चन का ब्यूटी समझ में आएगा लास्ट में कि ये क्वेश्चन क्यों फ्रेम किया गया। आ, तो जल्दी से क्वेश्चन पढ़ते हैं। From the system shown in diagram find the time period of M if three M is dropped at the equilibrium position of M plus three M system. ठीक है, अब एक बार क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में डायग्राम दे रखा है, डायग्राम से आपको ज़्यादा समझ में आएगा। ये डायग्राम ध्यान से देखिएगा। वैसे क्वेश्चन का लैंग्वेज बहुत बड़ा था, मैंने जो है डायग्राम बना के लैंग्वेज थोड़ा शॉर्ट कर दिया। इस क्वेश्चन में <clears throat> एक स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग से एक स्प्रिंग अटैच्ड है और इस स्प्रिंग का लेंथ आपको दे रखा है एल, उसका जो है स्प्रिंग कांस्टेंट जो है वो के दे रखा है। और इसके दूसरे एंड से हमने दो मास अटैच कर रखे हैं, एक का मास एम है, एक का मास थ्री एम है। <clears throat> ठीक है, कहता है कि जब सिस्ट-, ये पूरा सिस्टम अभी इक्विलिब्रियम में है, पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में है, ओके। और now this three M is dropped, तो हमसे बोला गया बताइए कि, आ, ये सिस्टम बेसिकली करेगा क्या, और अगर वो ऑसिलेटरी मोशन है तो उस ऑसिलेटरी मोशन का हमें बताना है टाइम पीरियड। ठीक है, उसका हमें बताना है टाइम पीरियड। ठीक है ना। चलिए आइए समझते हैं क्या हो सकता है इसमें। स्ट्रिंग का बहुत अच्छा रोल है इसमें, और आपको स-, ये आपको बेसिक आप कह सकते हो ना, स्प्रिंग का एक बिहेवियर भी समझाएगा यहाँ पे। तो क्वेश्चन में मैंने देखो दो, दो डायग्राम बनाए, और ये और ये। पहले इस पर हम लोग, ये वाला जो डायग्राम था ये ओरिजिनल क्वेश्चन का डायग्राम है, और इस वाले डायग्राम का मैंने हेल्प लिया कुछ समझाने के लिए कि सपोज़ जो स्प्रिंग का नेचुरल लेंथ था वो एल था यहाँ से लेके यहाँ तक, और अगर आपने उससे four M G four M mass total लटका रखा है और इक्विलिब्रियम पोजीशन है, तो जितना स्प्रिंग फोर्स ऊपर लग रहा होगा एफ एस, उतना ही टोटल एम जी नीचे मास लग रहा होगा, और एम जी का मतलब हो गया four M G, four M G, ठीक है। और इधर लग रहा हमारे पास F S, F S is nothing but the K X. तो के एक्स और फोर एम जी को अगर आप बैलेंस करोगे then you will get the total extension in in a spring, जो कि हमारे पास आ गया फोर एम जी बाई के। ठीक है, now what we are doing, इस थ्री एम मास को हमने सडनली क्या कर दिया, ड्रॉप कर दिया। अब सिस्टम में सिर्फ क्या बच गया, थ्री एम, सही है। बट आपको पता है कि स्प्रिंग फोर्स अभी भी उतना ही लग रहा था जितना कि पहले इस मोमेंट पे लग रहा था, क्योंकि स्प्रिंग फोर्स अचानक से जो है अपना वैल्यू चेंज करता नहीं है, तो ये सिस्टम ऊपर भागेगा, सही है, ओके, भागने दो, ठीक है। अब हमें ये देखना है कि ये सिस्टम करेगा क्या। तो <clears throat> ये सिस्टम ऊपर जाएगा, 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 जब तक स्प्रिंग फोर्स लगेगा, जब तक स्प्रिंग फोर्स रहेगा आप सभी को पता है कि स्प्रिंग फोर्स का जो फॉर्मेट है वो माइनस के एक्स वाला फॉर्मेट है, और ये format particle S H M करता है, सही है ना। तो जब तक पार्टिकल जो है स्प्रिंग के नेचुरल लेंथ तक नहीं पहुंचता है तब तक आप ये कहेंगे कि particle was under S H M, सही है ना। Sir what about M G, M G भी तो लग रहा है। अच्छा, एम जी का रोल क्या है? M G is a constant force. M, M G का एज सच रोल जो है टाइम पीरियड को चेंज करने में आता ही नहीं है, है कि नहीं। एम जी का जो रोल है वो टाइम पीरियड को बदलने में आता ही नहीं है। या कांस्टेंट फोर्स जो है कभी भी, कांस्टेंट फोर्स कभी भी आपका टाइम पीरियड में इफेक्ट नहीं डालता है, सही बात है। ओके, तो मैं, मेरा फाइनल कंक्लूजन जो था कि नेचुरल लेंथ कंडीशन तक ही एस एच एम करेगा, ठीक है। तो मेरा एक सोचना ये था कि एक काम करते हैं, हम इसका मीन पोजीशन निकालते हैं। मीन पोजीशन, मीन पोजीशन वो पोजीशन होती है जहाँ पर पार्टिकल पर इंस्टेंटेनियसली आप कह सकते हो नेट फोर्स जीरो हो जाए। तो ये जब ऊपर जाएगा, एक मोमेंट ऐसा आएगा कि यहाँ पर जब रहा होगा तो एम जी और ऊपर जो के एक्स लग रहा है एक दूसरे को बैलेंस कर रहे होंगे, <clears throat> सही है। अच्छा, जब आप स्प्रिंग में के एक्स लगाते हो, स्प्रिंग फोर्स के एक्स लिखते हो, तो ये एक हमेशा आप उसके नेचुरल लेंथ वाली पोजीशन से लेते हो। तो अगर नेचुरल लेंथ से अगर ये नीचे एक्स रहा होगा <clears throat> इस वाले कंडीशन पे, तो यहाँ पे जो एम पर फोर्स लगेगा एम जी, उसके अलावा के एक्स ऊपर लगा लगेगा। अगर यहाँ पे नेट फोर्स जीरो है, मीन पोजीशन है, तो यहाँ पे के एक्स एम जी करोगे तो एक्स आएगा एम जी बाई के, जो कि मैंने यहाँ पर मेंशन कर रखा है, सही है। टोटल अगर आप देखा जाए यहाँ से लेके यहाँ तक length four M G by K था, फोर एम जी बाई के था ये वाला, अगर उसमें से एम जी बाई के चला गया तो हमारे पास बचेगा थ्री एम जी बाई के, सही है। मीन पोजीशन जहाँ पे हमें मिल गया वो वाला जो था, अ, यहाँ से नेचुरल लेंथ से था कितने पे, एम जी बाई के पर, और जहाँ पे पार्टिकल यहाँ से ये जीरो से स्टार्ट हुआ है, पार्टिकल भागना स्टार्ट किया एस एच एम के अंडर, तो जहाँ से प-, जहाँ पे पार्टिकल का वेलोसिटी जीरो होता है एस एच एम में, वो एक्सट्रीम पोजीशन होता है। एक्सट्रीम पोजीशन नेचुरल लेंथ से, नेचुरल लेंथ वाली कंडीशन से था फोर एम जी बाई के, मीन पोजीशन था एम जी बाई के। तो मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन के बीच का जो गैप आएगा वो आएगा three M G by K, and this value is nothing but the amplitude, सही है। तो हमें इस एस एच एम का जो कि ओ से लेके ए से होता हुआ बी तक जो करेगा पार्टिकल, उसका एम्पलीट्यूड मिल गया था, ठीक है ना। बट, बट हमने क्या किया, for the sake of calculation हमने इस मोशन को एनालिसिस किया ओ से ए, फिर, फिर ए से बी। उसके बाद ये पार्टिकल स्टिल ऊपर जाएगा इनर्शिया के चलते, और जैसे ये पार्टिकल इसको क्रॉस करेगा, अब आपको दिख रहा है, ध्यान सुनिएगा कि जब पार्टिकल ओ से ए जाएगा अभी कोई टेंशन नहीं क्योंकि स्प्रिंग में एक्सटेंशन है। ए से बी के दौरान भी कोई टेंशन नहीं आएगा क्योंकि still spring has some extension इस वाले पोर्शन में। लेकिन जैसे ए बी पॉइंट को क्रॉस करने वाला होगा, स्प्रिंग नेचुरल लेंथ पे आ जाएगा, तो स्प्रिंग कुछ करेगा ही नहीं, क्योंकि ये वाला एंड जो है आपका वो फिक्स नहीं है, ये स्ट्रिंग से अटैच्ड है और स्ट्रिंग कोई भी आप कह सकते हो कंप्रेसिव फोर्स नहीं लगाएगा, तो स्ट्रिंग स्लैक कर जाएगा, तो ये स्प्रिंग जस्ट ऊपर चला जाएगा।
तो ये जो पार्टिकल जैसे बी को क्रॉस करेगा, आप ये कहोगे कि वो उसके उस पर लगने वाला इकलौता फोर्स सिर्फ एम जी लगेगा, मतलब इसका मोशन अंडर ग्रेविटी हो जाएगा बी के बाद। और मान लिया कि हमने वो सी तक जाता है, तो बी से सी और सी से वापस बी जब आएगा तो उसका motion is nothing but the motion under gravity. अगर मान लीजिए बी पर पार्टिकल का स्पीड you होता तो बी से सी और सी से, आ, बी तक आने में जो टाइम लगता उसे लिखते हम लोग टू you by जी। सही है ना? ये पूरी कहानी थी। अब बस आपको कैलकुलेशन दिखाना है मुझे। ये देखो मैंने बनाया बेटा मोशन, ये मोशन मैंने बनाया, ओ से ए, ए से बी, बी से सी, फिर वापस सी से बी आएगा, सी से ए, बी, बी से ए आएगा और ए से ऊपर आएगा, है ना। चलिए मैंने मान लिया कि पहले ओ ए वाली जर्नी लेते। ओ ए मतलब क्या हो गया, मीन पोजीशन से, सॉरी एक्सट्रीम से मीन तक जाना है। किसी भी एस एच एम में अगर आप एक्सट्रीम पोजीशन से मीन पोजीशन आते हैं, टोटल टाइम पीरियड अगर उसका टी है तो ये एक्सट्रीम से मीन तक आने में टी बाई फोर लगता है, वन बाई फोर्थ लगता है। तो मैंने लिख दिया, उसको मैंने बोल दिया टी वन, और टी वन हो जाएगा आपका T by four. One by four time period जो है सिंपली सिस्टम में एक स्प्रिंग है, एक मास है, ऐसे सिस्टम में अगर, आ, ऐसे सिस्टम में आपको पता है कि जो टाइम पीरियड आएगा वो आएगा two pi root M by K, है ना, वो लिख दिया मैंने यहाँ पे, वन बाई फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, हमारे पास टी वन आ गया pi by two root M by K. Now A B, A B क्या है, अभी भी पार्टिकल एस एच एम में ही है ए से बी तक, क्योंकि अभी भी इसमें एक्सटेंशन रहेगा इस पूरे जर्नी में, एस एच एम के अंडर ही चलेगा ये। अच्छा, तो हमें निकालना है कितना टाइम लगेगा, तो इसको हम लोग समझते हैं पहले ये है क्या, ठीक है। तो <clears throat> अगर देखा जाए कि जो एस एच एम का इक्वेशन है, यहाँ पे मैं मान सकता हूँ X equal to A sine omega T, है ना, और यहाँ पे जो टाइम लगेगा उसे टी टू बोल सकता हूँ, ठीक है ना। अच्छा, जब इस वाले मोमेंट पर देखा जाए ए से, ए से बी तक जाएगा, अगर मैं बी की बात करूँ, है ना, यहाँ पे अगर ध्यान से आप देखिएगा, ए से बी वाली जर्नी में, इस वाली जर्नी में, है ना, इस वाली जर्नी में इसको जो डिस्प्लेसमेंट कवर करना है वो कितना करना है, एम जी बाई के, सही है ना। मीन पोजीशन से कितना ऊपर गया, एम जी बाई के गया, यस। अच्छा, और उसका जो एस एच एम का एम्पलीट्यूड था वो ए है, उसका वैल्यू कितना आएगा, थ्री एम जी बाई के। यहाँ पे लिख दिया साइन ओमेगा टी और टाइम की मैंने लिख दिया टी टू। तो यहाँ पे अगर आप निकालोगे तो साइन ओमेगा टी टू आएगा वन बाई थ्री, ये कट जाएगा यहाँ से, और आपको मिलेगा omega T two sine inverse one by three, T two आ गया यहाँ से, ओमेगा हमें पता है रूट के बाई एम है ना, रूट के बाई एम हो जाएगा ओमेगा, ठीक है। तो ये ओमेगा इधर जाके डिवाइड होगा तो इसको आप लिख सकते हो रूट एम बाई के और sine inverse one by three. तो टी टू भी आ गया, मतलब हमें, हमें क्या क्या मिल गया, ओ से ए और ए से बी मिल गया। अब हमें चाहिए बी से सी। अब बी से सी में क्या होगा कि बी वाले कंडीशन पर आपका नेचुरल लेंथ पर स्प्रिंग आ गया है और string can't apply any force, so after B motion will be under gravity, बताया था मैंने आपको, सही है। तो अगर मैं बी से सी की बात करूँ, जो टी, जो कि T three, T three time मान रहा हूँ मैं, तो टी थ्री आएगा आपका you by ji. You कहाँ पर वेलोसिटी है बी वाले पॉइंट पे। अच्छा, एस एच एम में किसी पॉइंट पर अगर आपको वेलोसिटी चाहिए, अभी बी तक तो उसका मोशन एस एच एम ही था ना, बी तक किसी पॉइंट पर मीन पोजीशन से अगर उसका डिस्प्लेसमेंट एक्स है तो हम कुछ इस प्रकार, इस तरीके का एक इक्वेशन लगा के हम स्पीड या वेलोसिटी निकाल सकते हैं। तो हमने वही लगाया, u is equal to omega root A square minus x square. A का वैल्यू हमारे पास था थ्री एम जी बाई के, उसका स्क्वायर कर दिया, और जो बी था ए वाले से एम जी बाई के डिस्टेंस पर था, तो ये उसका एक्स की वैल्यू हो गई, ये रख दिया हमने। सॉल्व किया, हमारे पास आया g times root eight by K, ठीक है। तो टी थ्री हमने यहाँ पे लिख दिया, under root K by eight by K, G से जी कट जाएगा ना ये वाला। चलो अब टोटल टाइम जो लगेगा हमारे पास वो सबका ट्वाइस हो जाएगा, क्योंकि एक बार जाएगी जर्नी में जो सारे पॉइंट थे, यहाँ से ओ था, फिर ए था, फिर बी था, फिर सी था, तो ये वापस भी तो आएगा, तो टोटल टाइम जो आएगा वो ट्वाइस कर दोगे आप, T one plus T two plus T three का, सही बात है ना। तो बस लास्ट में सारी वैल्यूज मैंने पुट कर दी और मुझे आंसर मिल गया।